तो गाइस आज मैं आपको वो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, सारी तो नहीं बस दस, दस से ज़्यादा बताऊंगा वैसे। तो ऐसी ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ जो बन चुकी है भाई, लेकिन उनको कोई यूज़ करना चाहता ही नहीं है, जबकि उसके बहुत अलग अलग तरीके से यूज़ हो सकते हैं। तो वो यूज़ बताऊंगा कि क्या यूज़ हो सकते हैं और वो आइटम क्या है वो भी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला जो कि भाई यूज़ में है ही नहीं, जो कि है ज़ोंबी हॉर्स। भाई ये वाला हॉर्स बिल्कुल अलग ही बनाया गया है, पता नहीं माइनक्राफ्ट वालों ने इसको सर्वाइवल में क्यों नहीं डाला। इसकी आवाज़ अलग है, इसका टेक्सचर अलग है भाई, देखो हड्डी हड्डी दिखती है। ये सर्वाइव में होना चाहिए, पर शायद माइनक्राफ्ट इसको भूल चुकी है बिल्कुल ही, इसलिए बिल्कुल डेड है। जैसे इसका नाम है ज़ोंबी वैसे ये बन गया है। क्रिएटिव में ही मिलता है बस, पता नहीं इतनी अच्छी चीज को क्रिएटिव में क्यों छुपा के रख रखा है। सर्वाइव में डालना चाहिए तभी तो यूज होएगा इसका कुछ। वो इसको मारते तो नई आवाज करता है। ये मेरे को मारने आ रहा है? नहीं, मैं एक बार चेक करता हूँ कि मेरे पर अटैक करेगा। आ, नहीं करेगा भाई, पे तो विदर भी अटैक नहीं करता, पर जो भी है यार अच्छा घोड़ा है। तो अगली चीज है हमारी माइनकार्ट विथ फर्नेस। बेडरॉक में ये इसीलिए नहीं है क्योंकि भाई इसका कोई यूज ही नहीं करता। अभी देखो इसका काम क्या रहता है वैसे कि जैसे कि ये वाली चीज है, इसको धकेलना है तो ये धकेलता है, बस ऐसे डालो तो ये धकेल के ले जाएगा। जब तक ये चलता रहेगा तब तक धकेलेगा। तो इसमें भी कुछ ना कुछ कमियां है जिसकी वजह से इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करते, कि ज़्यादा लोड उठा नहीं पाता। अगर ये चेस्ट वगैरह ये सारा लोड उठा पाता तो भाई इसका यूज़ होने वाला था बहुत तगड़ा। पर माइनक्राफ्ट इस पे ध्यान दे देती तो भाई कितना अच्छा रहता। बहुत अच्छी चीज़ है माइनक्राफ्ट विथ फर्नेस। ऐसे ही एक चेस्ट है, चेस्ट भी कोई यूज़ नहीं करता, पर अगर सामान को ट्रांसपोर्ट करना हो तो उसके लिए बहुत तगड़ी चीज़ है वो। और ट्रांसपोर्ट के साथ अगर ये इंजन हो तो और भी तगड़ी चीज़ है, पर ये लोड नहीं उठाता। अगली चीज़ के लिए मुझे थोड़ा काम करना पड़ेगा, जो कि भाई प्रेशर प्लेट है, हैवी प्रेशर प्लेट, जो कि आयरन से बनती है, गोल्ड से बनती है। इनको भी कोई यूज नहीं करता, लेकिन इनका यूज पता होना चाहिए भाई ये बनाई क्यों है। क्योंकि जो हमारी नॉर्मल प्लेट है ये तो सिर्फ एक्टिव करते चीजों को, जैसे कि एक रेडस्टोन। एक एक करके देखेंगे प्रेशर प्लेट का यूज है क्या। तो अगर हमारे पास ये वाली प्रेशर प्लेट है तो ये पूरा करंट भेजती है, शायद से पंद्रह ब्लॉक तक का भेजती होगी। हाँ ठीक है, पंद्रह तक ही है, ठीक ठीक। तो पंद्रह ब्लॉक तक तो रेडस्टोन चला जाएगा, लेकिन अगर इस पर सामान होता है तो वो भी काम करता है जो कि पंद्रह ब्लॉक तक जाता है। लेकिन ये चीज़ हमारी जो स्टोन वाली प्रेशर प्लेट है इसमें काम नहीं करती। ये तो काम करेगा, लेकिन इस पर अगर सामान रहेगा तो काम नहीं करता। लेकिन जो हमारी ये वाली प्रेशर प्लेट है इनका तो भाई अलग लेवल पे चलते हैं, मतलब बहुत अलग अच्छा काम होता है, मैं बुरा नहीं कह रहा। जैसे देखो इस पे एक जाता है तो ये बताता है कि मेरा जो वजन है दो लेवल का ही वजन है, ठीक है, ये वजन बताता है असल में। और जैसे मैं इस पे ब्लॉक डालूंगा तो ये दो तक गया, थोड़ा वो डालूंगा तो तीन तक गया, वो चार तक गया, क्योंकि वजन नाप रहा है एक तरीके से। अगर मैं ज्यादा डाल दूंगा तो उतने ही लेवल तक जाएगा ये, ठीक। और जो हमारी हैवी लाइटेड प्लेट है, अरे हैवी लाइटेड नहीं है, हैवी वेटेड प्रेशर प्लेट है, तो ये एक ब्लॉक का एक रेडस्टोन सिग्नल भेज रहा है, लेकिन ये एक ब्लॉक का रेडस्टोन सिग्नल नहीं भेजता, ये भेजता है दस का। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर दस डाल दूंगा चीजें तो ही ये आगे बढ़ेगा।
वो पगलाए हुए निकले यहाँ से भाई, ये जिद्दी बहुत है। अब डालते हैं इसमें दस आइटम्स, दस ये मोब, ओहो हो गए दस हो गए। अब ये ग्यारहवा डला है तो तीन लाइट पे चला गया है। तो ये पूरा का पूरा वेट नापता है। चलो एक बार इसको भी ट्राई करके देख लेते हैं कि गोल्ड कैसा काम कर रही है, क्योंकि मैंने एक चीज़ देखी अभी। अरे यार इतना सारा आइटम है इस पे। पहले क्या रहता है कि जब तक आइटम रहता है तब तक वो आगे बढ़ा रहता है। अभी एक है, दो, दो पे आगे गया, अब वो पीछे नहीं जाएगा करंट, क्योंकि इस पे पड़ा हुआ है वजन, वो दबी हुई है। जब वो ऊपर उठ जाती तभी वो होती। तो दोनों में बस फर्क इतना है कि ये सिर्फ एक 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 करके बताएगा, ये दस दस करके बताएगा कि एक से लेके दस तक रहेगा तब एक रेडस्टोन बढ़ेगा, फिर इक्कीस से लेके बीस होगा फिर एक रेडस्टोन बढ़ेगा, ऐसे कर करके बताता है। तो अगली चीज़ है कैरेट विथ ए स्टिक, जिसका कोई यूज़ नहीं है भाई, मतलब कि यूज़ है जो कि हमारे एक पिग पे होता है, एक सैडल लगा के इस पे बैठ के इसको चलाने के लिए यूज़ होता है। ऐसे राइट क्लिक करते हैं तो थोड़ा तेज भागता है। इस तरीके की सवारी अगर करनी हो वहाँ पे काम आता है, इसलिए कोई इसको यूज़ करता ही नहीं भाई। जब घोड़ा पकड़ सकते हैं, अपने हाथ में कंट्रोल रहता है, तो ये अजीब छड़ी लेके क्यों कोई घूमेगा। यूजलेस चीज़ है ये, सही में कचरा चीज़ है, फेंको इसे। अगली चीज़ हमारी ड्राइड कैल्प। असल में ये खाने के काम आती है, पर इससे जो हार्ट बढ़ते हैं ना भाई पूछो ही मत। इससे अच्छा कोई रोटन फ्लैश खा ले, मतलब कि इस पे कोई कोल भी खर्च करेगा, इसको पकाएगा तब जाके इसको कोई खाएगा। क्या फायदा इस कचरे को खाने से। ऊपर से इससे जो बनने वाली ये चीज़ है इसका कलर बहुत सही है, पर लोग इसको यूज़ करना पसंद नहीं करते। मैंने कई डिज़ाइन में देखा है कि इस चीज़ों को यूज़ बहुत ही कम किया जाता है कैल्प को, क्योंकि इसको लेना लेना बहुत इजी है, पकाना भी बहुत इजी है, पर फिर भी लोग दूर ही रहते हैं भाई इससे, पता नहीं क्यों। सही में मैं तो ये यूज़ करने वाला हूँ नहीं कचरा। डिज़ाइन में कर सकते ये, पर वो खाना कचरा यूज़ नहीं करूँगा। और जो अगली चीज़ है भाई वो है हनी ब्लॉक। बहुत ही अच्छा दिखने वाला ब्लॉक है जो बहुत तगड़ा दिखता है। मतलब अगर स्लाइम वाले से देखे तो दोनों ही ठीक दिखते हैं, ट्रांसपेरेंट दिखते हैं, अच्छे लगते हैं। स्लाइम तो स्लाइम है भाई अपनी जगह, पर ये थोड़ा सा अलग है। इसको लोग कम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ज़्यादातर लोगों की स्लाइम की आदत हो गई है, और अगर हम फार्म बना लेते हैं इसका तो स्लाइम से ज़्यादा इजी हो जाता है इसको हनी ब्लॉक को लेना। लेकिन अगर स्लाइम का फार्म बना लेते हैं तो फिर स्लाइम ईजी हो जाता है लेना, क्योंकि भाई बोतलें वोतलें भरनी पड़ती है, पर वो भी ऑटोमेटिक हो जाता है भाई बोतलें वोतलें भरना, बस हमें क्राफ्ट ही तो करनी पड़ती है, और वैसे भी ये भी क्राफ्ट ही करने होते हैं। तो देखो असल में इनका यूज़ होता, तो इसका काम होता है कि ये चीज़ों को, अरे कुछ तो लगाया नहीं मैंने इसके साइड में, जैसे कि ये ब्लॉक है, इनको मूव करना है तो ये मूव करने में हेल्प करता है, जो कि होता है स्टिकी पिस्टन। वही सेम काम ये भी करता है हनी ब्लॉक, लेकिन इसका एक अलग और काम रहता है। अभी तो यही काम करता है, ठीक है। तो देखो इस तरीके से हम मूव कर सकते हैं मॉब को भी, पर ज्यादा करेंगे तो भग जाएगा निकल के, क्योंकि भाई ये बिल्कुल चिपका हुआ गोंद नहीं है, इस पे हम भी स्लो होके निकल लाते हैं। इसके अलावा इसमें एक खास चीज और है, वो है कि हम इस पे आइटम भी प्लेस कर सकते हैं कि अगर आइटम हमने फेंक दिया और इसको मूव करेंगे तो अभी आइटम भी मूव होने वाला है इस तरीके से। और ये सही बता रहा हूँ, बहुत ज्यादा तगड़ी चीज है कि अगर हम इससे कुछ बनाना चाहे फैक्ट्री वगैरह तो एक रेल बना सकते हैं जहाँ पे हम सामान ऐसे मूव करवा सकते हैं। अगली चीज है हमारी ट्रैप चेस्ट। ये बहुत ज्यादा कम यूज होने वाला ब्लॉक होता है, ब्लॉक नहीं है ये चेस्ट है। तो इसमें हम आइटम रख सकते हैं, जैसे कि हम नॉर्मली आइटम रखते हैं दूसरों की तरह, लेकिन ये थोड़ा सा अलग होता है चेस्ट। ट्रैप चेस्ट का काम क्या रहता है कि वो एक चीज को एक्टिव भी कर सकता है डायरेक्ट। जैसे कि मैंने पिस्टन लगाया, खोलूंगा तो भी वो एक्टिव है, ऑन है, जब तक खुला रहेगा एक्टिव है, जैसे ही बंद करूंगा तो बंद हो जाएगा, ठीक। इस तरीके से हम बहुत सारी बिल्ड बना सकते हैं। कुछ सीक्रेट वगैरह बनाना हो कि चेस्ट खुले तो हमारा सारा कुछ खुल जाए। बाकी तो टीएनटी तो इसमें बहुत तगड़ा काम करता है, ज्यादातर लोग इसी चीज के लिए यूज करते हैं इसको। पर कभी कोशिश करना कि इसको बिल्ड में यूज कर सके, क्योंकि बहुत सही चीज है ट्रैप चेस्ट। और यहाँ पर बारिश होनी शुरू हो गई, रेगिस्तान में बारिश नहीं होती भाई, पर आवाज आवाज आती है। और अगली चीज है हमारी स्पेक्ट्रल एरो, जो कि भाई ये भी यूज नहीं होते, कोई यूज करना चाहता ही नहीं, बनाना ही इसको ग्लो स्टोन से पड़ता है, इसलिए कोई यूज करता ही नहीं। पर इसका जो काम रहता है वो ये रहता है कि जिस पे भी लगाते हैं तो वो अपने आप ही हाईलाइट होना शुरू हो जाता है, कुछ इफेक्ट रहेगा कुछ टाइम तक का जो कि हट जाता है। और यही इसकी कमजोरी कि कोई इसको यूज करना चाहता नहीं, क्योंकि भाई जब भी इससे मारते हैं वो थोड़ी देर के लिए तो इफेक्ट रहता है, इतने में वो गायब हो लेता है, तो क्या फायदा भाई यूज करने। मैं चाहे दूर चला जाऊं तो भी दिखेगा, ऐसे आर पार भी दिखेगा वो बिल्कुल, पर क्या है ना थोड़ी देर तक का इफेक्ट है वो, इसलिए ही वो गया गायब, ठीक है। यही है वो कचरा एरो, इसलिए इसे कोई यूज करना चाहता नहीं है। लेकिन इसका एक यूज हो सकता है, जो कि हमारा आइटम फ्रेम रहता है उसमें बस डेकोरेशन के लिए यूज कर सकते हैं। इसे डेकोरेशन आइटम समझो भाई, ये मारने वारने के काम कुछ नहीं है। अगली जो चीज भाई जो बहुत खास है दिखने में तो, लेकिन इसका कोई यूज नहीं है, एक ही यूज है, उसके अलावा कुछ यूज नहीं है, कि इससे लिंगरिंग पोशन बनती है। तो ये वाली पोशन चाहिए होगी हमें, फेंकने वाली पोशन, क्योंकि इस पोशन पे काम करेगा ही नहीं। तो सबसे पहले इसमें एक वो मिलाना पड़ेगा गन पाउडर, और फिर ये बनेगी स्प्लैश पोशन, स्प्लैश पोशन में मिलेगा ये चीज, और तब जाके बनेगी एक लिंगरिंग पोशन, और उससे बनेंगे एरो। मतलब थोड़ा सा फर्क दिखा है, अगर मैं ये फेंकता हूँ तो इसमें कम इफेक्ट निकलता है, ठीक है। दोनों वाटर ब्रीथिंग है जो कि तीन मिनट की है और एक छोटी है। अगर मैं ये फेंकता हूँ तो ज्यादा निकलती है। हम्म ये फर्क है थोड़ा सा इसमें फेंकने में, तो ये ज्यादा टाइम तक भी टिकी रहेगी, ऐसा नहीं कि इफेक्ट ही मिलेगा मेरे को इतनी देर तक, ये भी ज्यादा टाइम तक टिकी रहती है। अगर मैं ये फेंकता हूँ तो देखो कितना ही, बस एक बार फेंक के गायब, लेकिन ये फेंकूंगा तो ये एंडर ड्रैगन के ब्रीथ की तरह बन जाती है। हम लिंगरिंग पोशन को बना के रख सकते हैं जो कि बहुत टाइम तक इफेक्ट दे सके। ओ भाई ये बिल्कुल थैनोस के हाथ जैसा लग रहा है, पर जो भी ये तगड़ी चीज होती है। और सही बात है ये सिर्फ डेकोरेशन के ही लिए काम आता है, बहुत अच्छी चीज है, जब चलते हैं हम तो ऐसे काम करता है। पर ये नहीं है हमारा भाई यूजलेस आइटम, ये बहुत खास चीज है। यूजलेस आइटम तो ये वाले हैं, ये ये क्लोक जिसका कोई यूज ही नहीं है भाई, और ये खाना कुकी जो कि कोई खाना नहीं चाहता। तीसरी चीज बुक एंड क्विल, इसको भी कोई यूज नहीं करना चाहता। और लास्ट में आती है ड्रैगन एग जो कि एक डेकोरेशन आइटम है, क्लिक करे तो भग जाता है। इसको हम डेकोरेशन के पर्पज से यूज कर सकते हैं, एक ट्रॉफी बना के अपने घर में लगा सकते। ड्रैगन बुलाने के लिए तो हमें ये यूज करना पड़ता है एंड क्रिस्टल, तब जाके वो ड्रैगन आता है। बाकी अंडे तो कचरा ही है भाई, ये कुछ काम के नहीं है। और ये तीन आइटम ये तो और भी ज़्यादा कचरा है, खास करके ये घड़ी, ये हमें दिन बताएगा रात बताएगा, लेकिन भाई लोग इतने चालू है कि बेड पे ही क्लिक करके बता देते हैं कि दिन है कि रात है। और ये बुक एंड क्विल ये भी काम आ सकती है, ये बहुत तगड़ी लगती है बुक, दिखने में भी हम इसको पढ़ भी सकते हैं, वो भी कई सारे लोग पढ़ सकते हैं, पर एक साथ शायद से नहीं पढ़ सकते मेरे ख्याल से। तीसरी चीज कुकी, इसको भी भाई डेकोरेशन के लिए यूज करा जाएगा। खाता कौन है यार कुकी को, क्योंकि इसके लिए जंगल जाना पड़ता है, वहाँ पे कोकोआ बीन लानी पड़ती है, उससे कुकी बनती है। और जब इसको खाते हैं तो एक या दो हर्ट बढ़ते हैं, जो कि भाई बिल्कुल बेकार है। इससे अच्छा फूड तो जानवरों को मार के मिल जाता है आसपास, कौन जंगल जाए इसके लिए। तो भाई वीडियो को यहीं पर ही खत्म करता है। अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आज के लिए बस इतना ही। मिलते नहीं गेम के एपिसोड में।